Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस क्विज वीडियो में हम देखने वाले हैं gk के टॉप 20 क्वेश्चन जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और इन 20 क्वेश्चंस में से आप कितने सही कर पाते हैं अपना स्कोर इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करिए और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए, रेलवे कैटेगरी में दोस्तों प्राइस हाइक होने वाले हैं और अभी रेलवे के देखिए एग्जाम भी आने वाले हैं। तो जितने भी स्टूडेंट ने अभी तक सब्सक्रिप्शन ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। और आपको कोड क्या यूज करना है, स्टडी टेन, एसएससी से लेके यूपीएससी तक जो भी सब्सक्रिप्शन आप ज्वाइन करना चाहते हैं, चाहे बैंक हो रेलवे हो, तो आपको रेफरल कोड यूज करना है study ten S T U D Y one zero without any space, ठीक है। और जैसे आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो Unacademy के प्लस के सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं, ये आप सभी जानते ही हैं। और Unacademy पर दो स्पेशल क्लासेस मेरी चल रही है दोस्तों, एक तो ढाई बजे और एक रात के ग्यारह बजे, दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। तो इनको ज्वाइन करने के लिए आप मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान लौह अयस्क खनन क्षेत्र नहीं है? तो जल्दी से आंसर बताइए। <clears throat> Sorry, देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन आपका सी है जावर, ये आपका दोस्तों लौह अयस्क खनन क्षेत्र नहीं है, तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन आता है कि रावा तेल क्षेत्र निम्नलिखित में से किस नदी घाटियों की जोड़ी के बीच स्थित है? तो ये भी एक बेहतरीन क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए रावा तेल क्षेत्र जो है वो कृष्णा और गोदावरी के आ, नदी बेसिन के बीच स्थित है और यह आंध्र प्र, आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए आंध्र प्रदेश में स्थित है, यह भी आपको याद रखना है। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन है, भारत में बिजली के स्रोत के संदर्भ में परमाणु ऊर्जा की रैंक क्या है? बताइए जल्दी। तो परमाणु ऊर्जा की रैंक क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? तो परमाणु ऊर्जा की रैंक है, बिल्कुल सही है, फिफ्थ, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाने वाला है। ठीक है भाई, चलिए जी नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे महत्वपूर्ण नदी का बंदरगाह है? तो निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे महत्वपूर्ण नदी का बंदरगाह है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्या बात है, कोलकाता पोर्ट, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए ये, यह दोस्तों हुगली नदी के किनारे स्थित है, ये आपको याद रखना है। भूटान और नेपाल का व्यापार भी इसी बंदरगाह से होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय जलमार्ग तीन भारत के निम्नलिखित में से किस स्थान को जोड़ता है? जरा ये भी बताइए। तो कोलम कोझिकोड इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और राष्ट्रीय जलमार्ग तीन कोलम से कोझिकोड को जोड़ता है, जिसकी कुल लंबाई दोस्तों 205 किलोमीटर है, ठीक है, ये आप याद रख सकते हैं। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा में गैस की उपस्थिति के कारण पीतल हवा में विकृत हो जाता है, तो कौन सी गैस के प्रेजेंट होने पर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड, यानी कि डी यहाँ पे राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित राज्यों में से किसमें साक्षरता दर सबसे अधिक है? जो चार ऑप्शन यहाँ पे लिखे हैं उनमें से आपको राइट आंसर चूज करना है। तो इन चारों में से दोस्तों आ, किन निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? मिजोरम इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है, Mizoram is the right answer. सूर्य से सबसे दूर का ग्रह कौन सा है? तो सूर्य से जो सबसे दूर का ग्रह है ना दोस्तों, वह आपका शनि ग्रह है, ठीक है ना, ये भी आप याद रख सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है, कौन सा वेद रोगों का इल, इलाज करता है? Which Veda contains cure of disease. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वह आपका दोस्तों अथर्ववेद हो जाएगा, यानी कि डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। एल्युमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क दोस्तों क्या है? एल्युमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क दोस्तों क्या है, जल्दी बताइए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बॉक्साइट, यानी कि A is the right answer. Next question है, पंजाब में पानी बड़ी संख्या में नहरें हैं, उन्हें पानी कहाँ से मिलता है? पंजाब में दोस्तों काफ़ी नहरें हैं, तो आपको बताना है जो इनमें से ज़्यादातर नहरें उनको पानी कहाँ से मिलता है।
तो इनको ज़्यादातर जो पानी है ना वो सतलुज रिवर से मिलता है दोस्तों, ठीक है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला शहर है कौन सा? दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला शहर दोस्तों आपका टोक्यो है, जापान में, ठीक है, ये आप सभी को पता ही होगा। दोस्तों नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा समाज का वर्ण नहीं है? Which of the following was not a one of society? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वैश्विक, यानी कि C is the right answer. दोस्तों अगला क्वेश्चन आपका Tuirial high hydro electric power project किस राज्य में स्थित है? तुरियल हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट दोस्तों ये आपका किस राज्य में स्थित है? ये आपका दोस्तों मिजोरम राज्य में स्थित है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। मार्को पोलो वेनिस यात्री और आपका वेनिस से चीन और जापान में यात्रा की किस किन वर्ष के दौरान आपको बताना है? बिल्कुल सही है, 1288 से 93 के बीच, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। हमारी आकाशगंगा का नाम खालिस्तान है, ये तो कोई भी गलत मत करना, सभी का आंसर करेक्ट आना चाहिए। हमारी आकाशगंगा का दोस्तों जो नाम है वह मिल्की वे है, ये तो आप सभी को पता ही होगा, ठीक है, तो right answer is option C. पृथ्वी का अपना वायुमंडल किसके कारण से है? Why the earth is having its own atmosphere? तो ग्रेविटी के कारण है दोस्तों, ठीक है, यानी कि यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है ब्रिक्स का तीसरा शिखर सम्मेलन जो कि 2011 में आयोजित किया गया था, वो कहाँ पर हुआ था?
देखिए ब्रिक्स का जो 2011 का शिखर सम्मेलन था दोस्तों, वह आपका हुआ था चाइना में। और ब्रिक्स का दोस्तों जो आपका पहला शिखर सम्मेलन था, एक तो ये इम्पोर्टेंट है, वो रसिया में हुआ था, और बारहवां यानी कि ग्यारहवें के बाद बारहवां जो हुआ था वो रसिया में हुआ था। दोनों रसिया में हुए थे, ये दोनों आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सबसे हल्का धातु है? तो सबसे हल्का धातु दोस्तों अगर यहाँ पे मैं बात करूँ, मरकरी, लिथियम, लेड और सिल्वर में लिथियम राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, ये आपको याद रखना। सबसे हल्के धातु की बात की गई है। भारतीय मानक समय का स्थानीय समय है, तो बिल्कुल सही किया है। Indian standard time is the located time of Allahabad, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है भाई। और नेक्स्ट है, हिंद महासागर में सबसे छोटा द्वीप देश कौन सा है? तो हिंद महासागर में सबसे छोटा द्वीप देश है दोस्तों मेडागास्कर, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। कलकत्ता खालिस्तान नदी के तट पर स्थित है। कलकत्ता किस नदी के तट पर दोस्तों स्थित है? तो कलकत्ता हुगली नदी के तट पर स्थित है। दोस्तों भारत के संविधान को कितने हिस्सों में विभाजित किया गया, यानी कि यहाँ पे पार्ट्स पूछे गए हैं, तो आप सभी को पता है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत के संविधान में कितने पार्ट्स हैं, कितने भाग हैं, तो आप सीधा सीधा आंसर लगा दोगे बाईस। बट अगर ये बोल दिया जाए कि भारत के संविधान को कितने हिस्सों में विभाजित किया गया, तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन बन जाता है, ठीक है। तो ये हो गया बाईस। तो चलिए अभी नेक्स्ट पीडीएफ को देखते हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के notifications आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study ten without any space. चलिए भाई मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, bye bye, take care everyone.